21 जनवरी को हेमन जी को जेल में डाला गया NDA सरकार के द्वारा उसे नस्ट किया जा रहा है इनकी ग्यारंटियों की ग्यारंटी गौन लेगा आज तक आरोग साथित नहीं कर पाए हैं अज यह उम्रा एंस्तिहासिक इस मैदान में सलाव इस बात की गवाही दे रहा है कि लोग संत्र को खत्म करने के लिए जिस तरीके से तानाशाथ ताकतों ने अपना कदम बढ़ाया है इसको अंद करने के लिए यह संकल्ब सभा यहां पे अमंत्रित हुई है जिसले आप सभी जन भारत के हर एक देश हर एक प्रांट से आई हुए है आप सभी को बहुत बहुत शुक्रिया बहुत बढ़ाई कि आपने हमारी ताकत को इंडिया गडबंदन की ताकत को बढ़ाया है आपके यहां उपस्तित होने से हम सब मंचा सीन जितने पार्टी के कारी करता है पार्टी जहानी गण है सभी को ताकत मिलती है क्योंकि हमारी ताकत आप सब यहां भारत की 140 करोड की जनता है जिनका बहुत जिनका हिमत जिनका ताकत हम सभी में मिला है आज भारत में बाबा साहिब जी के संविधान के प्राप जितनी भी गयारंटिया है उन सभी को एंदियों सरकार के द्वारा उसे लस्ट किया जा रहा है इनकी ग्यारंटियों की ग्यारंटियों लेगा जिनोंने एक-एक करके हमारे संदिधानिक संस्थाओं के संदिधानिक मुल्यों को तहस नहस किया है जिस धन से आज बेरोज़ारी चरम सीमा पर है जिस धन से आज महिंगाई सात्वे आस्पान पर है जिस धन से तिरे देश में नफरत की आख्षा लाई जा रही है जिस जन से हर एक जाती हर एक वर्ग के अभिकारों की रक्षा के लिए भी यहां कोई नहीं खड़ा हुआ है जब कोई भी इस धेश में बड़ा नेता हो जाए वो सबसे बड़ा नहीं होता है आज भारत की जन्ता सबसे बड़ी है अगर कोई दल बहुत अपने आपको शक्तिसाली समझता है तो भारत की 140 करोड जन्दा से जादा शक्तिसाली और ताकतवर नहीं हो सकती है आपकी एक उंगली इस उंगली का स्लुपाल करिएगा आने वाले आगामी चुनाबों में इस उंगली से हमारे गटबंधन इंडिया गटबंधन के लोगों को मजबीदी बीजेगा क्योंकि अगर आपको अपना देश बचाना है आपको अपना लोगतंत्र बचाना है आपको अपने हतिकार हग के लिए लगना है तो आप लोगों को खास करके आपने इस वेल्ट का चुनाब सही धंग से करना हुगा आज 31 मार्च है दो महीने पहले इसी दिन 31 जनवरी को हेमन जी को जेल में डाला गया दो महीने से जेल में है अरविन केज़िवाल जी तुषे 10 दिनों से जेल में है आज तक आरोग साविद नहीं कर पाए है कि किस लिए इतने दिनों तक उन्हें रखा गया है आप जनता जनारदन है आप महा अदालत है आप से जादा ताकत पर कोह नहीं हो सकता है तो आप अपनी मजबूती को अपनी ताकत को आने वाले सब समय में दिखा देना है कि पीछे बैठी यहां इंडिया गटबंधन को इतना मजबूत कीजिएगा कि आपनी सामने खड़ी ताना शाद ताकत को यहां से उखार फेकना है और मेरा यहीं कहना है यह बूमी यह मैदाम की मिट्टी राम जी की राम नीला की कहानी बताती है हम सभी को यह याद रखना है कि स्वी राम भगवान जी ने अपने ये पुखर्ण के समय में भी नीती नियमों और आरदर्शों का पालन किया था और जिस तरीगे से उन्होंने शक्तिशाली होते हुए भी हमेशा भैर एवं शहंशीलता दिखाई है और जिस तरीगे से उन्होंने ज्यानी होते हुए भी ज्यानपानी भी तख़रता दिखाई थी और जिस तरीगे से युदि में अपने प्रतिदंदियों को हरा कर के भी उन्हें सम्मान की दृष्टि से देखा था आज हमें सब को बगवान श्री राम जी के आदर्शों को सक्षी धंग से समझने की जरुवत है आने वाले दिनों में आप सभी का मजबूती, आप सभी का गडबंदन, आप सभी का आशिरवाद हम सब को चाहिए आज में सिर्फ मैं इतना कहना चाहूंगी जारखन जुकेगा नहीं, इंडिया जुकेगा नहीं, और इंडिया रुकेगा नहीं मैं अपनी बातों को हिस्ट्रेस के साथ यह कहना चाहूंगी जह ही, जह ही, जह ही, जह ही, जहार सैतियो बच्चों को दिलारी है क्वालिटी जुकेशन तो अब धनबाद से बाहर जाने की जरूरत नहीं क्योंकि धनबाद में ही खुल गया है डिवाई पाटिल इंटरनेशनल स्कूल जहां लटकियों से नहीं ली जाती है अड्मिशन फी साथी साल अड्मिशन लेने वाल स्टूरेंट को जब तक वो स्कूल में पढ़ेंगे तब तक टिश्वन फी में मिलेगी 20 प्रतिश्वत की छूट क्वालिटी फेकल्टी स्टेम लाब बिग प्लेग्राउंड बस फैसलिटी यानी कम्प्लेट स्टूरेंट फ्रेंदी इंवरारमेंट दिवाइपातिल इंटरनेशनल स्कूल का लास्पूरम नियर में को मोड धनबाद, अड्मिशन ओपन